हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है daily current affairs का ये वीडियो सेशन में। दोस्तों आज है 31 मार्च का दिन और आज हम दो दिन के बाद मिल रहे हैं। जी हाँ, हॉलीडे के दो दिन के हॉलीडे के बाद मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर के आया हूँ जिसमें हम बात करेंगे current affairs से कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ के बारे में और इन एमसीक्यूज़ से आपके जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे, उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। लेकिन हमेशा की तरह मैं आपको एक रिमाइंडर देना चाहूँगा कि आपने अभी तक Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो उसको जरूर से जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चल चलिए लेते हैं आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। हाल ही में अर्थ आवर कब मनाया गया? जी हाँ, पर्यावरण के इंपॉर्टेंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका ये फैक्ट है, या फिर यूं कहें कि इंपॉर्टेंट दिवस है आपका ये जो प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, ठीक है ना। तो हालांकि यहाँ पर ये जो ऐसा दिवस है, यहाँ पर तारीख इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर दिन इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, मेरा कहने का क्या मतलब है कि ये जो आपका दिवस है यह मार्च महीने के अंतिम शनिवार को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? अंतिम शनिवार को, वो भी मार्च महीने के। तो इस बार जो मार्च महीने का अंतिम शनिवार रहा वो रहा आपका 27 मार्च को पड़ा, ठीक है। तो इसलिए आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कौन सा? सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए आपको डेट पर फोकस नहीं करना है, ये हमेशा आपको यह याद रखना है कि मार्च के अंतिम शनिवार में मनाया जाता है, तो फिर आपको उसी हिसाब से अपनी डेट को टिक कर लेना है। तो इस वर्ष के लिए आपको कौन सी डेट है आपकी? 27 मार्च है, ठीक है। इसे वर्ल्ड वाइड फंड द्वारा आयोजित किया जाता है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा इसको आयोजित किया जाता है। इस कार्यक्रम का जो आयोजन है वो पहली बार 2007 में किया गया। कब किया गया? 2007 में। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है सिडनी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है सिडनी, इसका आयोजन वहां पर किया गया। ये जो कार्यक्रम है इसके तहत 180 से अधिक देशों के लोगों को उनके स्थानीय समय के अनुसार रात साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक लाइट ऑफ करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, ठीक है ना। आप किसी भी देश में रह रहे हो, कहीं भी रह रहे हो, उससे मैटर नहीं है, बस आपको रात के साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे के मध्य अपने देश की या फिर अपने यहाँ की सभी जो एक्स्ट्रा लाइटें हैं, ठीक है ना, वो सभी बंद कर देनी है। इससे क्या होगा? ऊर्जा संरक्षण होगा, ठीक है। और जो हम ऊर्जा बचाएंगे उसका हम आने आने वाले दिनों में हम उसका उपयोग कर सकते हैं। इस तरीके से हम पर्यावरण को भी बचाते हैं और ऊर्जा संरक्षण भी करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका जो अर्थ आवर है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो याद रखें इस वर्ष मनाया गया 27 मार्च को। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में शहीद अशफाक उल्ला खान चिड़ियाघर का उद्घाटन कहाँ किया गया? ठीक है ना, कौन सा चिड़ियाघर है? अशफाक उल्ला खान चिड़ियाघर। तो इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में किया गया। ऑप्शन ए आपका सही होगा, ठीक है ना। ये जो इस चिड़ियाघर में जो आपके जानवर होने वाले हैं उन जानवरों को लखनऊ और कानपुर के चिड़ियाघर से लाया गया है, ठीक है। इसका जो नाम है वो क्रांतिकारी अशफाक उल्ला के नाम पर रखा गया। देख रहे हैं आप, क्वेश्चन से ही क्लियर हो रहा है, ठीक है ना। अशफाक उल्ला जी को जाना जाता है काकोरी ट्रेन के लूट कांड के बारे में, ठीक है ना। किसके बारे में फेमस है या फिर किसके लिए फेमस है? काकोरी ट्रेन लूट कांड के लिए आपके ये फेमस है अशफाक उल्लाह, जिससे कि जिसमें उनको पकड़ा गया और उसी के चलते इनको सजा दी गई और सजा के स्वरूप फांसी की सजा इनको दी गई थी, ठीक है ना। तो देश के लिए शहीद हो गए ये, देश की आज़ादी को दिलाते हुए ये शहीद हो गए थे। इनका जन्म जो है 22 अक्टूबर 1900 को, कब हुआ? 22 अक्टूबर 1900 को यूपी के शाहजहांपुर में हुआ था, ठीक है। तो अब याद रखें, उत्तर प्रदेश सरकार ने इनके नाम से चिड़ियाघर को खोल दिया है, इसका उद्घाटन कर दिया है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे से बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना चाहूँगा। अगर आपने अभी तक इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है, कौन सा वीडियो? यूपी ट्रिपल एस सी का एक ओटीआर से संबंधित एक वीडियो मैंने अपलोड किया है, जिसके बारे में मैंने ओटीआर से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में आपसे बात की है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन, एक बार की पंजीकरण, जो कि अब आपका UP triple S C true UP triple S C S S C की तरह आपका सभी जो प्रोसीजर है वो फॉलो करने वाला है। क्या है आपका ये प्रोसीजर, इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में मैंने बात की है उस वीडियो में। तो उस वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जरूर से जाकर के देख लीजिएगा, देख लीजिएगा, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन लेते हैं वीडियो का। हाल ही में मिताली एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किन देशों के मध्य शुरू किया गया? आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जी ने बांग्लादेश का दौरा किया और यहाँ पर एक ट्रेन चलाने के बारे में एक समझौता भी हुआ। तो मिताली एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन भारत और बांग्लादेश के मध्य किया जाएगा, इसको चलाया जाएगा। ऑप्शन बी आपका सही होगा। ये जो ट्रेन है आपका भारत के ढाका, सॉरी बांग्लादेश के ढाका से भारत के न्यू जलपाईगुड़ी के मध्य चलाई जाएगी, ठीक है ना। यह एक यात्री ट्रेन होगी, जी हाँ याद रखिएगा, यह एक यात्री ट्रेन ट्रेन होगी क्योंकि भारत और बांग्लादेश के मध्य मालगाड़ी भी चलाई जाती है, ठीक है। ये जो यात्री ट्रेन है मिताली एक्सप्रेस, इसके अलावा दो ट्रेनें और चलती हैं। कौन-कौन सी हैं? एक है आपकी मैत्री एक्सप्रेस और एक है आपकी बंधन एक्सप्रेस, ठीक है। ये पहले से ही चलती हैं, मैत्री और बंधन, और एक तीसरी हो गई अब आपकी मिताली एक्सप्रेस, ठीक है। आ, अच्छा, मालगाड़ी की बात कर रहा था मैं, तो मालगाड़ी की जो ट्रेनें हैं आपकी, जो जो ट्रेन है वो 55 वर्षों से अधिक अंतराल के बाद मालगाड़ियों की आवाजाही के लिए हल्दी बाटी और चिल्हाटी मार्ग पर परिचालन शुरू किया गया। यानी कि ये जो मार्ग है आपका हल्दी बाटी और चिल्हाटी मार्ग, ये 55 वर्षों से अधिक से अधिक अंतराल के 55 वर्षों से अधिक के लिए ये बंद पड़ा हुआ था, लेकिन अब इसका परिचालन शुरू कर दिया गया है, ठीक है। तो याद रखें, मिताली एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किया जाएगा भारत और बांग्लादेश के मध्य। वीडियो पसंद आता है, जानकारी हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो लाइक और शेयर जरूर से कर देना है। चौथा क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में वितरित फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि फिल्म फेयर अवार्ड अभी हाल ही में वितरित किए गए, उसके पहले राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार वितरित किए गए, उसके पहले दादा साहब फाल्के पुरस्कार वितरित किए गए। यानी कि जो फिल्म के क्षेत्र से सभी इंपॉर्टेंट अवार्ड हैं वितरित कर दिए गए हैं। तो इन तीनों अवार्ड्स की लिस्ट आपके पास जरूर से होनी चाहिए, क्योंकि अलग-अलग एग्जामों में इनसे क्वेश्चंस बनते हैं, तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में इस क्वेश्चन में बात हो रही है, तो ये जो फिल्म फेयर अवार्ड है, सबसे पहले क्वेश्चन तो यही आता है इसका कौन सा संस्करण ये रहा, तो ये आपका छाछठवां सिक्सटी सिक्स्थ संस्करण था। तो इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है दिवंगत अभिनेता इरफान खान को, ऑप्शन सी आपका सही हुआ। इनकी मूवी है अंग्रेजी मीडियम, जिसके लिए इनको यह अवार्ड दिया गया, ठीक है ना। इन्हें साथ में बेस्ट एक्टर अवार्ड के साथ साथ इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया, ठीक है। अब जान लेते हैं इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जैसे कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है, तापसी पन्नू को, इनकी मूवी थप्पड़ के मिले, मिल, मिला है। बेस्ट फिल्म इस बार की कौन सी रही, वो, वो, वो भी आपकी कौन सी रही, थप्पड़ मूवी आपकी बेस्ट मूवी रही, ठीक है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड ओम राउत को दिया गया है, इनकी मूवी कौन सी थी, तानाजी द अनसंग वॉरियर, ठीक है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट इससे बनते हैं। आगे हाल ही में राजस्थान दिवस कब मनाया गया, राजस्थान डे कब मनाया गया, तो राजस्थान दिवस प्रत्येक वर्ष 30 मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। पहले यह राजपूताना के नाम से जाना जाता था, बाद में राजस्थान जो आपका जो वर्तमान में जो अस्तित्व है, ठीक है ना, जो वर्तमान में स्वरूप है राजस्थान का, वो कब आया, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को आया, ठीक है। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को आया, तब से आपका 30 मार्च को प्रत्येक वर्ष राजस्थान दिवस मनाया जाता है। बात हो रही है राजस्थान की, तो यह आपका क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है। वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं, उन 28 राज्यों में अगर बात करें क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो वह है आपका राजस्थान। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्र। यहाँ का जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो कौन सा है, खेजड़ी है, ठीक है ना। और जो राष्ट्रीय पक्षी है वो कौन सा है, द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है ना, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यहाँ का राष्ट्रीय पक्षी है। आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाइए वहां पर, आप हमसे हमें फॉलो भी कर सकते हैं, कोई मैसेज भी कर सकते हैं, कोई भी टॉपिक भी आप वहां पर डिस्कस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में पैसेक्स युद्धाभ्यास किन देशों के मध्य आयोजित किया गया? जी हाँ, ये आपका एक युद्धाभ्यास है जिसका आयोजन पूर्वी हिंद महासागर में आ, किया गया। पूर्वी हिंद महासागर यानी कि बंगाल की खाड़ी में इसका आयोजन किया गया। यह आपका दो दिवसीय नौसेना अभ्यास था, ठीक है ना। कौन सा अभ्यास है? नौसेना अभ्यास है, दो दिन का। तो ये भारत और अमेरिका के मध्य आयोजित किया गया। ऑप्शन ए आपका सही होगा, ठीक है ना। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन ए आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में अनीस शाह को किस कंपनी का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है? तो अनीस शाह को महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया। ऑप्शन डी आपका सही होगा। मनीष शाह किसका स्थान लेंगे? पवन गोयनका जी का स्थान लेंगे। किसका स्थान लेंगे? पवन गोयनका जी का स्थान लेंगे। जो अनीस शाह हैं, ठीक है ना, ये महिंद्रा समूह की सभी कंपनियों के संचालन की देखरेख करेंगे। ये अपना पद 2 अप्रैल से संभालेंगे। तो याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट ये नियुक्ति है और क्योंकि भारत की बहुत ही बड़ी आपकी ये कंपनी है महिंद्रा एंड महिंद्रा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी माउंट मेरापी का संबंध किस देश से है? क्योंकि क्यों इंपॉर्टेंट है आपका ज्वालामुखी? क्योंकि पिछले वर्ष, पिछले कुछ दिनों से इसमें लगातार विस्फोट देखने को मिल रहा है। तो सक्रिय ज्वालामुखी माउंट मेरापी का संबंध इंडोनेशिया से है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। यह कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है आपका? दो हजार नौ सौ अड़सठ, two thousand nine hundred sixty eight metre की ऊंचाई पर आपका ये ज्वालामुखी है, ठीक है ना। ये जो इंडोनेशिया है आपका, या फिर यूं कहें कि जो इंडोनेशिया देश है, ये बहुत सारे द्वीपों से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है ना। बहुत सारे द्वीपों से मिलकर के बना हुआ है आपका ये देश इंडोनेशिया। तो इंडोनेशिया का एक द्वीप है जावा, ठीक है ना, उसी के पास आपका यह स्थित है कौन, ज्वालामुखी माउंट मेरापी, ठीक है। इसमें लगातार विस्फोट हो रहा है। अच्छा, विस्फोट होने का एक कारण और भी है, क्यों? क्योंकि ये जो सभी ज्वालामुखी हैं जिसमें ज़्यादातर विस्फोट देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि वो रिंग ऑफ फायर में स्थित है, ठीक है ना। Ring of ring of fire एक बेल्ट है, एक मेखला है जो आ, ऐसी जगहों पर होती है, या फिर यूँ कहें कि दो प्लेटों के मिलने से, ठीक है ना। जब दो प्लेटें पृथ्वी के नीचे आंतरिक संरचना जब आप पढ़ते हैं पृथ्वी की, तो वहां पर आप जानते हैं कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना प्लेटों पर निर्भर है, ठीक है। जब इन प्लेटों में संचालन होता है, गति होती है, तो उसकी वजह से भूकंप आता है और उसी की वजह से ज्वालामुखी भी फूटते हैं, ठीक है ना। तो जहाँ पर ज़्यादा वो होता है, क्या इनमें मूवमेंट होता है इन प्लेटों में, तो उसी को हम रिंग ऑफ फायर करते हैं। जैसे ही प्लेटों में मूवमेंट होता है तो प्लेटों में थोड़ा सा गैप आ जाता है, गैप आने से जो पृथ्वी के अंदर उपस्थित लावा है वो बाहर निकल आता है, ठीक है ना। उसी से आपका ज्वालामुखी का निर्माण होता है। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज के वीडियो में आठ ही क्वेश्चन थे। अब लास्ट क्वेश्चन, लास्ट वीडियो का क्वेश्चन हम जान लेते हैं। मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यास सम्मान 2020 किसे दिए जाने की घोषणा की गई, तो व्यास सम्मान इस वर्ष का दिया गया है प्रोफेसर, प्रोफेसर शरद पगारे जी को। किसे? प्रोफेसर शरद पगारे जी को। अब ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हाल ही में डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने भा-, किस भारतीय रेसलर को हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल करने की घोषणा की है? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर से बताएं। आपके मन में अगर कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। चैनल के लिए, वीडियो के लिए आपके मन में कोई अगर सजेशन है तो वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट को चैनल की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। और एक बार फिर से आप, मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक यूपी ट्रिपल एस सी वाला वीडियो नहीं देखा तो उसको जाकर के जरूर से देख लीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप किसका वेट कर रहे हैं, फटाफट से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।